हाँ जी दोस्तों वेलकम स्वागता तो आड़ा स्टेडिशेप यूटिप चैनल ते अज दे इस वीडियो ते रहीं CSIR सेंट्रल साइंटिफिक इंस्टुमेंट्स आर्गेनाईजेशन चंडिगार दियां वखवाख खेडियां असामियां उन्ना दी जानकारी तो आड़ेना मुडली जानकारी इस टॉपिक दे बारे मिलेगी असामियां नाम की है गिंती किनियां कुल पोस्ट किनियां ने तो आड़ी नी जुकती कित्थे होनी है जो तो आड़ी सेलेक्शन हो जान दी है असामियां दे वेरवे की इने बखवख असामियां केडियां होना दे डिटे पर दे वेरवे, पेपर के इस्तर दा वेगा, किन न मबर परएगा, उस सारी पूरी जानकरी, अपलाई कराई करना है, आखरी मिथी ये दिकी है, और अपलाई कांद दे लए, अपलाई कांद तो पहलना, तो आडेकोली जरूरी दास्त जाँ आज़ा, ज़ एकड़ेकड़े रखने है और के में उन्हानों अपलोड करना हो जानकारी दे मागे और एक जरूरी सला तो आड़े लई वो लास्ट दे वीडियो देते हो नो दे मागे तो बिना स्कित कीते तुसी ये वीडियो पूरिया देखना stay connected stay updated इस चैनल ना जुड़े रहो और अपडेट रहो और हो सगधा तो आड़े जड़ी ट्रेट दे विच इंट्रस्ट ना होबे जाए इस जौब दे विच ना होबे तो आड़ा कोई रिश्चदार जा कोई फ्रेंड सर्कल दे विच हो तो आड़ा दोस्त में तर इंट्रस् पहुंच दी करो और शेर करो और जाए उन्हाननों इनना पोस्ट ना दे वारे दसो तांके किसे भी उमीदवारता कहे पहुंचे और उन्हान दी जौब लग सके सो मुडली जानकरी दे विच तो आड़े तो एक स्वाल आप पोस्ट कीता सी गा जिदा जवाब पुछा गय आसी के तुसी आई टी आई तो बाद अग्ये पढ़ाई जारी रखना चौन दे हो जान नौकरी करना चौन दे हो ताहिए रिस्पॉंस दे विच कुल 700 परसंज ने रिस्पॉंस देता है जिदे विच नौकरी जड़ी है 85% ने स्लेक्ट कीती और पढ़ाई जड़ी है 15% न बखवख संस्थामा दे विच जा और्गनाईजेशन दे विच नौकरी निकल दे ओदे लिए वीडियो आज त्यार किती जा रही है तो CSIR की है CSIR CSIO की है दो बार इतनु जानकरी दे दिये के CSIR साइंट्रल साइंटिफिक इंस्टुमेंट्स और्गनाईशन चेंडिगाड यह एक Council of Scientific and Industrial Research CSIR दे अंदर एक इंस्टिचूट है संस्था है जडिके multi-disciplinary research and development program दे विच बेसिक ते अफ्लाइड नेचर दे विच जडिके measurement science and instrument instrumentation technology and human source development दे विच काम कर दिये and this organization is developed to R&D activities in the area of agri instrumentation, Khetivadi दे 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 इस्टुमेंटेशन दे विच काम कर दिये biomedical instrumentation दे विच optical devices and systems दे विच और geoscientific instrumentation, precision mechanical systems, analytical techniques, computational instrumentation and research and development sport facilities आद इनना दे विच जडिके है काम कर दिये, तो असामी दा नाम है technician 1, grade 2, grade 2 दी technician 1 दी असामी है जिदी कुल गिंती है चिताली, कुल चिताली पोस्ट है इनना दे विच जडिके है जडिये पर यह जारिया ने, और इदी अगली जान कर दिविच तो अंदास दिये के निजुक्ती दा स्थाना जड़ा बहुतीया पोस्ट है, वो चन्डिगड ही निजुक्ती कीते जाने है उमिदवार, और कई पोस्टां दे विच चे नई विखे निजुक्ती कीते जानी है, ओ तो अन्वागले हिससे दे विच इस वीडियो दे दासते है कि केड़ी और सामीया दी गाल करिए वेर वे तो अनो दसी है इस सामी दा नाम है टेकनीशियन ग्रूप 2 टेकनीशियन 1 ग्रूप 2 बन नमबर ओ पोस्ट एंड रिजर्वेशन दी गाल करिए तो टोटल नमबर ओ पोस्ट तो अनो पहला दसी है कि चताली है अन्क्लिवडिंग जीदे विच एक PWBD बैकलॉग दी पोस्ट है और अने रिजर्वड किनिया पोस्ट है पच्ची पोस्ट आने OBC दीया साथ पोस्ट आने अने रिजर्वड मतले जैनल कोटे दीया पोस्ट है रिया ओहो पच्ची है और OBC अधर वेकवर्ड क्लास साथ पोस्ट आने सी पोस्ट है जैनल यह साथ ने EWS एकनोमिकली विक्कर सेक्षन दे लिए चार पोस्ट आने PWBD फिजिकली जैडे डिसेबल परसन ने बैंचमार्क डिसेबल दी परसन ने उनना दे लिए इक पोस्ट है बैकलॉड विकन्सट आने बैचनल दे लिए और होरीजनल जैनल रिजर्विष्न दे विच्च एकस सर्विसमें दे ने चार पोस्ट है पी, डव, बी, डी, वी, एच, एक पोस्ट है यह यहां एब्रिवेशन्स नीचे लिखी हैं उत्तो तुसी स्क्रीन शॉट लेके बाद विच्छ चेक कर लेना की की एब्रिवेशन्स है पे मैट्रिक्स लेवल जेड़ा नाद है लेवल टू, सेल बन एहे 7th CPC दे अकॉर्डिंगली तो अनू, पे मिलनी है टोटल एमॉलुमेंट्स पार मंथ अप्रॉक्सिमेटली तो आड़े किननी सेलरी बननी है 37001 में, चैन्डीगर विखे और 49500 कत्ती जड़ी चैन्यवी विखे पोस्टिंग होनी है उनना दी सेलरी बन दी है एज जड़ी तो आड़ी है, लास्ट देट तक जोदो तुसी अपलाई कान दी लास्ट देट है ओदो तक तो आड़ी एज 18 साल तो पर नहीं होनी चाहें दी बद तो बद उमर 18 साल मंगी गई है और सामीयां दे कोड़ या राख्माकार जा जोगता और दी जड़ी है की जोगता क्यांस चाहिंदे किन दी त्यारवा चाहिंदा होतो आनो वेर वे डेटेल देविछ देशल दे है पहले जड़ी पोस्ट है अलेकरिकल इंजिनिंग देविछ percentage of marks 55% marks देना तुसी SSC 10th या इदे ब्रभबर दी कुई जोगता होवे इस तो अलावा ITI certificate तो अडिकोले electrician trade देविच होना चाहिंद है national जा state trade certificate होवे desirable देविच मंगया गया है एक साल दा त्यारबा स्वांदत खेतर देविच एक साल दा त्यारबा मंगया है जे त्यारबा नहीं है फिर भी अप्लाई कर सकते हो एह desirable है compulsory नहीं है त्यारबा त्यारबा सो यह electrical engineering देविच technician या पोस्ट है को ले चार पोस्टा ने OBC category दे लिए एक पोस्ट है unreserved जेड़ी है जेर्नल कोटे दे लिए वो दो पोस्टा ने इनना दे विच एक पोस्ट है जेड़ी दो पोस्टा दे विचो जेर्नल दे विचो चैनाई जेड़ी सेंटर दे लिए है और एक पोस्ट एड़ी होरीज़न्टल ही जब है ESM दे लिए एक सर्विसमेन दे लिए जाब रिक्वार्मेंट्स तो अड़ एक्सपीरियेंस जेड़ाइद विच मंगया गया है कि the increment shall be required to carry out jobs repair and maintenance of electrical installations machines equipment तो आनो machines दी electrical जड़ी भी installations होते लगी है जहाँ equipment लग गया है जांतर लग गया होना दी repair and maintenance दे लिए निजुक्त कीता जाने और the increment shall be required to carry out the electrical instrumentation and electrical experiments repair and maintenance of electrical control of workshop machines lab equipment and electrical installation and electrical lab यह तो आड़े job the profile है की काम तुसी करना है अगली पोस्ट दी गाल करिये था electronics दे विच technician जड़े रखे जाने ने technician 1 grade 2 एदा code है ECE1 एदि यहां कोल 5 पोस्टा ने एक SC category ली एक EWS दे ली और तेन SCD पोस्ट है दे विच होच्चे नई सेंटर दे ली राखवी है चे नई सेंटर भी केने जुक्ति कीती जानी है एदे ले भी qualification 10th 54% दे नार और ITI यह दी नेशनल स्टेट ट्रेड सार्टिफिकेशन दे लेक्रोनिक स्टेड दे विच होवे और desirable दे विच सीमिलर है एक साल दा त्यार बा तो आड़े तो मंगया गया है एक साल दा त्यार बा स्टेड खेतर दे विच होवे जा एदे विच परफाइल दी गाल करिये तो आड़ी काम की होगा दा अगला जड़ा पोस्ट दी कोड है एक पोस्ट अन्रिजर्वड है और एदे लेक्रोनिक्स इंजिनिंग दे नहीं स्वंदत कोड अगला जड़ा पोस्ट दी कोड है एदे लेक्रोनिक्स इंजिनिंग दे नहीं स्वंदत है एक पोस्ट अन्रिजर्वड है और एदे लेक्रोनिक्स इंजिनिंग दे नहीं स्वंदत है एक पोस्ट अन्रिजर्वड है और एदे लेक्रोनिक्स इलेक्रोनिक्स इलेक्रोनिक्स मेकैनिक इंस्टुमेंट मेकैनिक Communication Trade ये विच ITI मंगी गिया और एक साल दा 14 असाल दा 14 भा मंगिया गया है कोई भी उती सी थे हो ITI तुस्सी किती होवे Electronics दी किती होवे Electronics Mechanics दी किती होवे Instrument Mechanics दी किती होवे Communication Trade दे विच किती होवे ता सुसी जोग हो तुसी त्योग हो गुलाज़ी अगली जड़ा पोस्ट है होदा कोड है ECE 03, Electronics Engineering दे विच है Technician पोस्ट है, सारियां पोस्टां दे विच है Technician 1, Group 2, 1 है कोड, जड़ियां तिन पोस्टा ने एक SE category दे लिए, दो unreserved ने, एक पोस्ट दे विच हो horizontally reserved है ECE SM दे लिए, एदे विच भी सेम qualification 10th, 55% marks दे नल, और IETI तुसी electronics दे किती होबे, जया electronic mechanic दे किती होबे, जया instrument mechanic दे किती होबे, जया communication trade दे विच किती होबे, तुसी एस पोस्ट दे लिए जोग होँ, desirable की है, एक साल दा त्यारबा मंगया गया है, एदे च भी ऐसे तरह अदे जड़े काम है इस पोस्ट दे अंडर, जिमें practical training in analog, digital electronics दे विच देनी, PLCs, robotics, mactronics, and embedded system layers दे विच काम करना, also to carry out jobs, repair and maintenance of electronic equipment, equipment electronics दे एड़े उनना, repair and maintenance दे विच काम है, अगली पोस्ट है, Turner दे, Turner दे ट्रेड दे विच, technician 1, group 2 दे विच रखेने, turn दे the code है, TUR and capital letters दे विच, कुल 4 पोस्टा ने, एक OVC, एक SE category दे लिए, एक un, sorry, 2 पोस्टा unreserved दे, एदे विच भी 10th class दे विच, 55% marks दो आड़े होने चाहिंदे, और national जा state trade certificate दे लिच, Turner trade दे विच दो आड़े कोल होने चाहिंदे, एक साल दा 13 बा मंगया गया, इस दे विच, lat machines दी repair, maintenance दा काम है और train, students नों training दे नहीं है, turning work दे विच, एहे main job profile है, तो आड़ी जाल करी आपा, fitter trade दे विच, technician रखियाने ने एदा code है, FIWT, capital letter दे विच, 4 पोस्टा ने, एक OVC ले रिजर्ब है, जड़ी के Chennai सेंटर ले है, और एक EWS, economically weaker section ले है, दो unreserved ने जड़ी है, जड़ी है, स्वंदत खेतर दे विचे त्यारबा होए, एस दे विचे तुसी job profile दे जड़ी है, तो आड़ी, ओहो, fitting and bench work jobs है, assembly of optomechanical, components and undertake the repair and maintenance works of workshop, optical machinery, एस तरह दा काम है, training दे नहीं है, bench work jobs दे, नव स्वंदत स्टूडेंट्स नों, अगली ट्रेड दी गल करिये, machinist है, यदी code है, M ILLL, और यदी जडियां, पांच पोस्टाने, को भी सी लिए है, SC category लिए है, एक EWS लिए है, दो unreserved पोस्टाने, qualification एदे विचे 10th class दे नहीं है, 55% marks दे विचे 10th कीती होए, और machinist ट्रेड दे विचे, national जा स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट तो अड़ी आईटी है, इदा पोस्ट कोड है, DFT, बड़ी अख्रान दे विच, DFT01, एदी है, चार पोस्टाने, एक OVC काटेगरी लिए, एक SC काटेगरी लिए, एक EWS काटेगरी लिए, unreserved जाडि पोस्टाने, एक एदे च भी 10th क्लास दे विचे हो, 55% marks और ITI दे विचे, draftsman mechanical trade दे विच, certificate होवे तो अगली पोस्ट है, DFT02, draftsman civil, दी कोड है, दी पोस्ट है, technician दी, एक पोस्ट है, एदे च भी 10th क्लास दे विच, 55% और draftsman civil, दे दी है, ITI किती होवे, जाए थे लिखया है, 10th क्लास दे विच, 55% marks और 2 years full-time experience as an apprentice trainee from a recognized institute in the relevant trade, 2 साल दा तुसी apprentice trainee दे तौरते त्यारबा तो अडिकल होवे, किसे recognized संस्ता दा institute दा, full-time experience दो अडिकल त्यारबा चाहिं दे, apprentice trainee दा, ओभी apply कर सकते है, एदे च भी 1 साल दा जाड़ा त्यारबा है, मंगया गया है, अगली पोस्ट दी काल करिए, welding दे जड़ी trade दे विच technician है, एदा code है, WELD, एदी एक पोस्ट है, जड़ी के OBC category दे ले है, एदे विच भी 10th class दे विच 55% marks और welding trade दे विच ITA कीती होवे, ते 1 साल दा त्यारबा जड़ा मंगया गया है, एदे च अगली पोस्ट है, tool and cutter grinding, एक पोस्ट है, जड़ी के unreserved है, grind एदे दा पोस्ट कोड है, GRIND, technician 1, grade 2 दी पोस्ट है, जड़ी 10th class दे विच 55% marks चाहिं दे तो आड़ी और machinist grinder और tool and cutter grinder trade दे विच तुसी ITA पास कीती होवे, machinist दे विच एक साल दा त्यारबा जड़ी मंगया गया है, SMET code है अगला, sheet metal trade दे लई, SMET, एक पोस्ट unreserved है, एदे च qualification तो आड़ी 10th 55% और sheet metal trade दे विच ITA पास होवे ते एक साल दा त्यारबा जड़ा मंगया गया है, 10th class होवे, SSC होवे, SSC जाए दे बरबर दी कोई भी जोगता होवे, 55% marks चाहिए अगली जड़ी है, carpentry trade है, carpentry trade दे विच एक पोस्ट unreserved है, एदे चवी 10th class दे विच 55% marks और carpentry trade दे विच ITA ते नाल एक साल दा त्यारबा मंगया गया, refrigeration दा पोस्ट कोड है, REF, एदे एक पोस्ट है जड़ी के unreserved है, एदे ली qualification तो आड़ी, 10th class दे विच विच 55% marks और refrigeration trade दे विच जड़ी ITI है, state जा नाशनल लेवल certificate तो आड़ी कोड होवे, एक साल दा त्यारबा मंगया गया, यह है, refrigeration पोस्ट, अगली पोस्ट है, computer दी, नरस्वान दा टेक्नीशन दी backlog दी साम्यों पर रियानी है, SSE, 10th standard दे विच विच 55% marks और ITI है जड़ी, computer operator and programming assistant और network technician दे विच तो आड़ी, जड़ी ITI होनी चाहिँ दी है, minimum एक साल apprenticeship in computer trade, एक साल दी computer trade दे विच apprenticeship तो आड़ी है, वो मंगी गई है, जाँ एक साल experience होवे computer networking software दे विच वो मंगया गया है, अगली जड़ी trade है, machinist grinding, optical polishing, एदे च कोड है, OPT, दो पोस्टा ने, एक SC और एक unreserved है, 55% marks 10th दे विच ओ, ITI machinist, machinist grinder and tool cutter grinder, एस trade दे विच जा, simple machinist दे विच तो आड़ी होवे तो आपलाई कर सकते हो, एक साल दा त्यारवा, एदे ले भी मंगया गया है, और अगली trade ह plumbing, plumbing दा कोड है, PLUMB, एदे च दो पोस्टा ने, एक unreserved है, एक OVC category दे ली है, so PLUMB एदा कोड है, 55% marks 10 दे विच ओ, और ITI जड़ी plumbing trade दे विच दुसी किती होए, जाए एदे ली दूसरे जड़ी, candidate 10th class दे विच ओ, SSC class दे विच 55% marks, और 2 years full time experience as an apprentice trainee from a recognized institute, जिनना ने 2 साल दे ट्रेट दे विच रेगुलर full time experience है, apprenticeship दा, ओभी apply कर सकते, desirable है दे विच एक साल दा experience, और अगली जड़ी है, painting trade दे विच, paint एदा है, code PAINT, एक पोस्ट है जड़ी general category ली है, एदे च भी 10th class 55% marks, और painter trade दे विच आई ते एक साल दा त्यार्भा मंग आगया है, यह है painting और painter, एसी असामियां दे code राख मकार्न ते उनना दी, जड़ी qualification की की चाहिं दिया, इस तो बाद तो अन दास्तियां, selection तो ADK में किती जानी है, चोन दा की ट्रीका है, एदे च अलग अलग जड़ी तिन टेस्ट ले जाने, screening committee सबतो पहले बनाई जाएग the candidates are recommended, as recommended by the screening committee, duly constituted for the purpose, shall be invited for a trade test, जड़े कमेटी द्वारा रिकमेंड कीते जानागे, online apply कारन तो बाद तो अड़नू, जड़ी कमेटी एक बनिया हो चेक करेगी तो अड़ी documents, ओ रिकमेंड कारनागे कि किनना candidates नूँ trade ads देली बलोने, उनना दा trade test करवाया जाने, जड़े trade test नूँ qualify कारनगे, उनना नूँ जड़ा मुकाबले दी परिख्या, written examination ओ करवायी जाएगी, ओधली बलाया जावेगा, उधे तिन पेपर होनगे, जड़े रिकमेंड कीता तो अनू ता उनना देखगे, तिन पेपर होनगे, पेपर 1, 2, and 3, पेपर 2, and 3, जड़े है, उनन बच्चें दा, उनना candidates दा चेक होवेगा, जिनना ने minimum threshold marks, जिनना ने का टोकाट जड़े अंक मे थे जाणगे, सेलेक्शन कमेटी द्वारा के पेपर 1 देविच्चो एनने लेने है, जड़ा उननू पास करेगा, पेपर 1 वो condition क्लियर करेगा, उनना दा पेपर 2 या 3 जड़ evaluate किता जाएगा फिर, नहीं ता उस केस देविचे जे पेपर 1 तो आड़ा qualify नहीं कार दे, तो आड़ा पेपर 2 या 3, evaluate ही नहीं किता जाएगा, चेक नहीं किता जाएगा, एन्ड फाइनल merit list आएड़ी तो आड़ी, ओ पेपर 2 और पेपर 3 दे marks जड़े candidates बहह लो लै जानग एदे च वखवख टॉपिक्स होनगे मेंटल अबिलेटी टेस्ट होगा जेनल अबियरनेस होएगी जेनल इंगलिश होएगी ते कंसर्ण तो आड़ी ट्रेट दाइड़ा स्विजेक्ट है स्विजेक्ट दे क्वास्चन्स होनगे mode of examination की होएगा OMR based हो सकता है जा computer based objective type multiple choice examination तो आड़ी होएगी MCQ based होएगी multiple choice questions तो आणोंगे OMR based भी हो सकता है या तो आणों online computer ते भी test CVT जिन्नों बोल दे हैं computer based test आड़ा हो सकता है medium of questions, the questions will be set both in English and Hindi except the questions on English language, जेड़े English language जेड़े बाकी paper ते टेस्ट दे questions आओ English ते हिंदी दोनों पाशामा दे भी जोणगे standard of exam केड़े slaves जवाएगा SSC plus ITI जा 12th standard देड़ा exam में तो आड़े लेवल दे अग्जाम होएगा total number of questions किन्ने होणगे 1500 प्रेशन तो आड़े तो पुछे जानगे करना है और हुण तो आणू जेड़े paper 1 लेया जाना है 2 लेया जाना है 3 लेया जाना होधी पूरी detail तो आणू इथे दरसन लग गया paper 1 जेड़ा है एदा subject होएगा mental ability test एदे question होणगे तो आणू 50 प्याँ और total number एदे होणगे 100 दो नमबर द एक question होएगा और negative marking एदे बिच कोई नहीं होएगी किसे भी तरह दी negative marking नहीं है mental ability test पहला paper जेड़ा qualifying exam में तो आणा ओप नहाँ questions होणगे दो नमबर द एक question होएगा 100 नमबर द पेपर है कोई negative marking नहीं है mental ability test एजड़ा will be so devised so as to include general intelligence quantitative aptitude reasoning problem solving, situational judgment etc. एहे main topics ने इस तो लाबा होर भी etc. लिखा है topic तो नहीं आ सकते है general intelligence, topic quantitative aptitude reasoning, problem solving situational judgment एजड़ा एजड़ा paper 2 द जड़ा time है ओ ती minute होएगा इस तो पहला paper 1 discuss कीता है द टाइम में जड़ा पिजा question द एक कांटा होएगा paper 2 द टाइम ती minute होएगा ओ paper 2 दे विच की आएगा general awareness और English language general awareness दे विच पच्ची question आम ग्यान जिसनों आप बोल दे है अगरे जी पाशनल स्वांत तो जड़े एंगरे जी पाशा दे प्रशन होएगा तो नो भी पच्ची question एह रेक परशन तेन नमबर दा होएगा तो पच्च्चर पच्च्चर नमबर दोनों पार्स दे विच वाएगा paper 2 दे विच मतलब 1500 नमबर दा एतो आड़ा paper होएगा एदे विच negative marking जरूर होएगी one negative mark for every wrong answer जे तुसी गल्थ उत्तर देन्यों तो आड़ा एक नमबर दा कट्या जाएगा और जे तुसी सही उत्तर देन्यों तो three marks for every correct answer तेन नमबर तो आड़ा दो सही उत्तर दे मिलनेगे गल्थ उत्तर attempt कीता गया तो आड़े द्वारत तो आड़ा एक नमबर दा ओहो minus हो जाएगा paper थर्ड दी गल करिये ता एक कंट है दा total time मिलेगा concerned subject मतलब तो आड़े trade दे विच्चो paper आएगा तो आड़े trade ना स्वांत जेड़ा भी तुसी trade दे विच idea ही पास कीती है ओ दिना स्वांत जेड़ा तो concerned subject होएगा एक कंट दा paper है पंजा question दा हे paper होएगा paper third कोल question है जेड़े दे रहे हो किसे भी प्रश्चन दा पंजा question देड़ सो नंबर तेन नंबर दा हरे एक question होएगा नेक्टे मारकेंग एक नंबर दी होएगा paper one two three दे वेर वे उन्तों अनुदास्तियां तुसी apply के में करना है इस पे जड़ा पोस्ट दे लए ना सामिया दे लए सिर्फ online विधी रही अप्लाई किता जाना है बिने पत्तर दा print लेके जा कोई होर documents ने ड़े किसे भी तरीक के तुसी जमा नहीं कर वोने किते जा डाक रहे किते ने पे जने सिर्फ online submit करना है तुसी फाहम परके उमीदवार नो online विना पत्तर दे बाकी दास्ता बेजन दा एक print out विक विच हवाले ते verification लेए अपने को रखन दी सला दिते याँदि तुसी print out अपनी application दा जो final submit करती है application जा तुसी नाल जड़े document दे attach किते है अपलोड किते है उनना दा एक copy प्रेंट आउट लेकर रख सकते हैं उपके कदे विच किसे भी तरह दे reference दे लेए जा तो आड़ी जे selection हो दिया तो verification दे लेए तो आड़ी तो मंगया जा सकते है तो online विदी रहे apply icon तो पहला जेड़ा पूरा बगयापण है ओधा link में तो आणनो description box दे विचे दितता हो है तो online apply icon दा link भी तो आणनो description box दे विच दितता है ओधिनार स्वांद तो online हदायता ने कोश तो आणनार तोसी पढ़ लेनी है और पूरा बगयापण दी copy जेड़ी अटाइच कित या description box दे विच तो आड़ी सुविदा दे लिए ओभी ते आननल पढ़ लेने एक तो बद असामी दे लिए विनेपत्तर apply icon लिए हरे एक असामी दे लिए वखरा विनेपत्तर आजड़ा online फार्म पर आज़ाने तो वखरी फीस है जड़ी ओधी तो आनों पर नहीं पाएगी हरे एक असामी दे लिए वखरा विनेपत्तर फार्म और वखरी फीस है जड़ी पर आज़ानी है ये note carland candidates और एदी apply icon लिए आखरी मिती है जड़ी 12 जून 2003 शाम पांज बज तक है कई candidates दे माहिन दे विच्छन दे के 12 जून 2003 लास्ट है और रात 12 जून है ता उसके इसे विचे note carland candidates के शाम पांज बज तक आखरी मिती है दी 12 जून 2003 शाम पांज बज तक आउनलाइन फार्म एड़ा तुसी पर के सामिट करवा सकते हूँ apply icon लाइ जरूरी दास्ता वे जड़े तो आनो चाहिं दे आऊ तुसी online apply icon तो पहलना ready रखने अपने को ओ PDF फाइल दे विच आपलोड करने और उनना दा साइज आज आड़ा सारे डॉकमेर्स ता पांज एम भी तो ज्यादा ना होवे सब तो पहला जी date of worth certificate तो आड़ा ready होना चाहिंदा तो आड़े कोल दूसरे नबर ते educational qualification certificate तो आड़े 10th प्लस 2 ITI national और state level the trade certificate आड़ा तो आड़े कोल diploma, graduation, post-graduation, PhD as applicable जे में भी तो आड़ी post ते विच जेड़ी तो आड़ी required है qualification ओ डॉकमेंट तुसी ready रखने है including conversion formula for CGPA to percentage जे तो आड़ी qualification तुसी एह जे किसे संस्ता तो या बोड तो आई टीए जा दसमी किती है जिते CGPA दा जड़ा formula CGPA दे विच तो आड़ा grade आउंदा है ता उदा convert कानना उनू बदलना percentage दे विच ओ भी तो आनू conversion formula भी नाड़ा अपलोड करना पेना है उसतो बाद experience certificate जे तो आड़ा कोई तियरबा है तुसी लोना चाओने नाड़ अपना experience ओ तो आणू ready रखना है जे तुसी पहला ही job दे विच ओ ता तो आड़े ज्याड़े अम्प्लायर ने ज्यते तुसी ज़्ज़ाव करने हैं तो तुसी एन्योसी लेके ओट बी नालोन है वो एन्योसी रखना है तो अडियाँ कोई पेटेंट है तो अडिपाविलीकेशन है ओभी तुसी रखनी है अगला है कास्ट सर्टिपेट तो आड़े जाती दा certificate जे तो आड़े ते लागू है कोई SC, OVC, candidates जा किसे होर category दे विच अपलाई करना चौने हो ex-serviceman वगदा ता तुसी ओदे लई अपना reservation दा certificate है ओभी ready रखना है disability certificate जे तुसी PWBD category दे विच अपलाई करना चौने ता disability certificate जे तुसी economically weaker section EWS च अपलाई करना चौने हो ता income and asset certificate जेड़ा के proper prescribed format दे विच होवे और competent authority द्वारा issue कीता गया होवे EWS दे लई ये तुसी ex-serviceman category च अपलाई करना चौने हो ता discharge book तो आड़ी certificate PPO pension order book जे सुनों पर बोल दे हो तो आड़ी ready होवे upload का अंदली certificates relating to biddo divorced woman, woman judicially separated from husband if applicable जो तुसी विदवा हो या तो आड़ा तलाग, शुदा तुसी औरत हो या तो अनू judicially separate हो तुसी अपने स्केस दे विचे भी हो और कोई स्वांदत document है वो तुसी ready रखना है स्क्रीन शॉट तुसी चल दी स्क्रीन शॉट कर दे रहें किसे भी तरह दी अपडेट यह कोई हो दी है इस चैनल तो भी तो आड़ेनल जानकर इसांजी का अंदी कोशिच करांगे पर तुसी इस जड़ी website नू समय समय ते हर तरह दी अपडेट दी चेक कर दे रहें है इस website दा link भी description box दे विचे जड़ी दफ्तरी है website दे दे तक है तो आड़ी सुविदा दे लिए और एक चीज होर तो आनुदास्ती है कि जड़े भी SC और BC कैटेगरी दे कैंडिडेट होना दी कोई फीस नहीं है जड़े नाली सारे उम्मिदवार जड़ी है जड़े इनन पोस्टां दे लिए अपलाई करना च और यूर ब्राइट फेचर जी वीडियो दे जानकरी बदिया लगी तो लाइक दा बटन क्लिक करके लाइक जुरूर करो वीडियो नो अपने साथियां देनल और जड़े स्वांदत उम्मिदवार है जड़े अपलाई कर सकते आई टी आई पास उम्मिदवार है ननल बिलक नमी जानकरी दनल तरतक लित्वा डबात बात थेंक यू गोड़ लग